अगर आप Jaisalmer देखने जाते हैं तो वहां पर बहुत सी हवेलियां, महल और किला देखकर आना, लेकिन एक चीज मत देखना, नहीं तो आपको पड़ेगा पछताना। उसके बारे में भी आपको बताएंगे और अंदर का हाल दिखाएंगे। हम चार दोस्त इकट्ठे होकर जाते हैं, पूरा Jaisalmer देखकर आखिर में वहीं पर पहुंच जाते हैं। यह एक पुरानी हवेली है। इसके अंदर 50 की टिकट लेकर जैसे ही अंदर गए तो सभी के होश उड़ गए। इस हवेली से जुड़ी कहानी बेहद रोचक है कि इसे बनाने वाला क्रूर और जालिम दीवान के रूप में जाना जाता था। इस हवेली को सन 1815 में उस समय के दीवान सलीम सिंह ने बनवाया। लोहे व पत्थरों की अद्भुत कारीगरी से इसे जुड़वाया। इस हवेली में 38 बालकनियां हैं जो टूटकर अब खंडर सी हो गई हैं। इस हवेली में कुछ खास बात भी थी कि इसको 7 मंजिला बनाया गया था, जो कि किले से काफ़ी ऊंचाई पर थी। राजा महारावल ने इसकी ऊंचाई को देखते हुए इस पर तोपों से हमला करके इसकी 2 मंजिलों को तुड़वा दिया। अब यह 5 मंजिला रह गई है। इस हवेली को वैसे तो बोलते हैं सलीम सिंह की हवेली, लेकिन यहाँ पर हमें देखने को कुछ अच्छी चीज़ नहीं मिली। तो दोस्तों, अगर आप Jaisalmer घूमने जाएंगे तो इस हवेली को छोड़कर सभी जगह जाएं। यहाँ पर अपना पैसा और समय बर्बाद ही करेंगे, बाकी आपकी मर्जी, क्योंकि आप आज़ाद ही रहेंगे। आपको हमारी ये छोटी सी व्लॉग कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।